Good morning guys, welcome to Vidya 24। So guys, आज हम लोग स्टडी करने वाले हैं क्लास एट विज्ञान का मस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस। ठीक है, क्वेश्चन है ऑब्जेक्टिव में, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? दहन और ज्वाला। चैप्टर सिक्स, दहन और ज्वाला। चलिए तो आज का पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन क्या है? निम्न में कौन स्वतः दहन का उदाहरण है? निम्न में कौन स्वतः दहन का उदाहरण है? श्वेत फास्फोरस, लकड़ी का जलना, पटाखा या फिर इनमें से कोई नहीं। तो चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा श्वेत फास्फोरस। ठीक है, फास्फोरस एक ऐसा पदार्थ है जो कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में, ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आते ही जलना प्रारंभ हो जाता है। ठीक है, तो इसीलिए यह इसको बोला जाता है स्वतः, यानी कि अपने आप दहन होना, अपने आप जलना। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टू क्या है कि निम्न में कौन ज्वलनशील पदार्थ है? कौन सा ऐसा पदार्थ है जो कि ज्वलनशील होता है? ऑप्शन देख लेते हैं। तो ऑप्शन में क्या है? लकड़ी, कोयला, पेट्रोल या फिर पत्थर। लकड़ी, कोयला, पेट्रोल या फिर पत्थर। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पेट्रोल। पेट्रोल जो है ज्वलनशील पदार्थ है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री, किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ है। किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ है कार्बन, कार्बन मोनोऑक्साइड, ऑक्सीजन या फिर जल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑक्सीजन। ठीक है, अगर हमारे वातावरण में ऑक्सीजन नहीं होता तो ज्वाला भी नहीं जलता, ठीक है, दहन भी नहीं होता। कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि बाइक के पेट्रोल, बाइक में पेट्रोल या डीजल के जलने से उत्पन्न होता है। ठीक है, जल तो हम लोग जानते ही है, और जल का फॉर्मूला क्या होता है? एच टू ओ होता है। ठीक है, और ये कार्बन जो होता है एक गैस है। ठीक है ना, कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? चलिए आगे बढ़ते हैं। कार्बन का एटॉमिक नंबर कितना होता है? सेवन होता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना शुरू होता है या फिर वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता है क्या कहलाता है? ज्वलन ताप, ज्वाला, ज्वलनशील या फिर दहनशील पदार्थ। ठीक है, ज्वलन ताप, ज्वाला, ज्वलनशील या फिर दहनशील पदार्थ। चलिए तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ज्वलन ताप। क्या है? राइट आंसर हो जाएगा ज्वलन ताप। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number five, question number five है, निम्नलिखित में या निम्नांकित में कौन सा अदहनशील पदार्थ है? किसमें दहन नहीं होता है, किसमें ज्वलन नहीं होता है, ठीक है, कौन नहीं जलता है? तो लकड़ी, कोयला, पेट्रोल या फिर पत्थर। तो नॉर्मली हम लोग जानते हैं कि पत्थर एक ऐसा पदार्थ है जिस पर आग नहीं लगता है, यानी कि वो जलता नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
क्वेश्चन नंबर सिक्स, मोमबत्ती की ज्वाला का मध्य भाग कैसा दिखाई पड़ता है? मोमबत्ती की ज्वाला जो होता है, जब मोमबत्ती जलता है उस समय उसका जो मध्य भाग होता है, बीच का जो भाग होता है, वो किस प्रकार दिखाई देता है? लाल कलर का होता है, पीला कलर का होता है, हरा कलर का होता है या फिर काला कलर का होता है, ठीक है। तो नॉर्मली हम लोग जानते जानते हैं कि जब कोई ज्वाला जलता है तो उसका बीच का जो भाग होता है, मध्य भाग जो होता है, वो पीला कलर का होता है, ठीक है ना, जिसमें कम उष्मा होता है। लेकिन वही अगर किनारे किनारे का भाग जो होता है वो बैंगनी कलर का होता है, जिसमें ज़्यादा उष्मा होता है, ठीक है, ज़्यादा हीट होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन, निम्न में किस ईंधन की ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? निम्न में किस ईंधन का ऊष्मीय मान सबसे अधिक होता है? लकड़ी, केरोसिन, एलपीजी या फिर हाइड्रोजन। क्या है? लकड़ी, केरोसिन, एलपीजी या फिर हाइड्रोजन। केरोसिन नॉर्मली क्या होता है? एक प्रकार का खनिज जो कि ज़मीन के अंदर से गेन किया जाता है, ठीक है। लकड़ी तो पेड़ों से मिलता है। एलपीजी जिसको बोला जाता है लिक्विड पेट्रोलियम गैस, जो कि गैस सिलेंडर में यूज करके हम लोग किचन में खाना बनाने में यूज करते हैं, ठीक है ना। और हाइड्रोजन जिसका एटॉमिक नंबर वन होता है, ठीक है, और ये मेटल और नॉन मेटल और मेटलॉइड, है ना, सभी प्रकार का रिएक्ट करता है, है ना। कभी मेटलॉइड की तरह रिएक्ट करता है, कभी नॉन मेटल की तरह रिएक्ट करता है, कभी मेटल की तरह रिएक्ट करता है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर एट क्या है? विद्युत उपकरणों में लगी आग बुझाने के लिए सबसे अच्छा अग्निशामक कौन सा है, ठीक है ना। तो देखिए, जब विद्युत विद्युत में जब आग लगता है तो उस समय हम लोग पानी यूज नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि पानी जो होता है वो विद्युत का चालक होता है। अगर हम पानी का यूज करेंगे तो हमें भी करंट लग सकता है, ठीक है। पेट्रोल का यूज नहीं करेंगे, क्यों? क्योंकि पेट्रोल एक आ, क्या बोल सकते हैं, ज्वलनशील पदार्थ है। रेत रेत का यूज नहीं करेंगे क्योंकि उस समय विद्युत में बहुत अधिक मात अमाउंट में आग लगती है, ठीक है ना। तो इसीलिए हम उसमें कार्बन डाइऑक्साइड का यूज़ करते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड क्या करता है? तो एक चादर की तरह आवरण बनाता है और उसके चारों तरफ क्या होता है, घेर लेता है। और यही चादर की तरह आवरण बना करके क्या करता है, ऑक्सीजन के कांटेक्ट को रोक लेता है, जिसके कारण आग ऑटोमेटिक बुझ जाती है, ठीक है। तो इसीलिए विद्युत उपकरणों में जब आग लगता है तो हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड का यूज करते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है, ज्वाला में कितने क्षेत्र होते हैं? ज्वाला में कितने क्षेत्र होते हैं? चार होते हैं, दो होते हैं, तीन होते हैं या फिर पाँच होते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पाँच होते हैं। ज्वाला में कितने क्षेत्र होते हैं? तो ज्वाला में पाँच क्षेत्र होते हैं। आप लोग को कमेंट बॉक्स में कमेंट करना है कि वो पांचों क्षेत्र का नाम क्या है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन, दहन, दहन की क्रिया के लिए निम्न कौन सी शर्त आवश्यक है? दहन की क्रिया के लिए निम्न कौन सी शर्त शर्त आवश्यक है? अदहनशील पदार्थ की उपस्थिति, पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्ति, वायु की अनुपस्थिति या फिर इनमें से कोई नहीं। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा पदार्थ के ज्वलन ताप की प्राप्त। ठीक है ना, पदार्थ के ज्वलन ताप के पदार्थ प्राप्त, पदार्थ के ज्वलन ताप के प्राप्त। ठीक है ना, ये शर्त जो है वो आवश्यक होता है। ज्वलन ताप अगर नहीं रहेगा तो दहन नहीं हो सकता है। ठीक है, question number eleven, question number eleven क्या है? निम्न में कौन विस्फोट का उदाहरण है? निम्न में कौन विस्फोट का उदाहरण है? लकड़ी का जलना, तेल, पटाखा का दहन या फिर इनमें से कोई नहीं। लकड़ी का जलना, तेल, पटाखा का दहन या इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पटाखा का दहन। ठीक है, विस्फोट का जो उदाहरण है वो पटाखा का दहन, यानी पटाखा में आग लगना एक विस्फोट का उदाहरण होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व क्या है? लकड़ी का जलना किस प्रकार का उदाहरण है? लकड़ी का जलना यानी कि वुड का जलना जो है किस प्रकार का उदाहरण है? मंदहन या फिर विस्फोटक, स्वतः दहन या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या? मंदहन। ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा मंदहन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। Question number thirteen, question number thirteen क्या है? तेल में लगी आग को किस अग्निशामक द्वारा बुझाया जाता है? तेल में लगी आग को किस अग्निशामक द्वारा बुझाया जाता है? C C L four, carbon dioxide, oxygen या फिर ओ। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड एक्चुअल में मैक्सिमम आग बुझाने के लिए ही यूज किया जाता है, राइट। और एक्चुअल में कार्बन डाइऑक्साइड का दूसरा उपयोग क्या है? मोस्टली अगर देखा जाए तो कार्बन डाइऑक्साइड का दूसरा उपयोग है फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करने में, पौधे द्वारा बनाए गए या फिर पौधे जो अपना भोजन बनाते हैं जिस प्रक्रिया द्वारा, उस क्रिया में कार्बन डाइऑक्साइड भी मुख्य भूमिका निभाता है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, दहन के लिए आवश्यक है। तो आग लगने के लिए क्या आवश्यक है? हवा, पानी, आग या फिर ज्वाला। हवा, पानी, आग या फिर ज्वाला। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा हवा। अगर वायु नहीं रहेगा तो दहन भी नहीं होगा, राइट। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन क्या है? ईंधन के ऊष्मीय मान का मात्रक कौन है? ईंधन के ऊष्मीय मान का मात्रक कौन है? केजी, ठीक है, के जे पर केजी, किलो जूल या फिर किलो पर जूल। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा किलो जूल पर केजी, ठीक है ना, किलो जूल पर केजी। ईंधन के ऊष्मीय मान का जो मात्रक होता है वो किलो जूल पर केजी होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, क्या निम्नलिखित निम्नलिखित में कौन सा दहनशील पदार्थ है? निम्नलिखित में से कौन सा दहनशील पदार्थ है? कांच, लोहे का कील, सीमेंट या फिर किरोसिन। कांच, लोहे का कील, सीमेंट या फिर किरोसिन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा किरोसिन। किरोसिन जो है वो दहनशील पदार्थ है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही। अगर सेशन अच्छे लगे तो क्या करना है, लाइक करना है, शेयर करना है और सब्सक्राइब करना है। Thank you.